भाई विंटर्स आ गई है मतलब आपके सर से भी स्नोफॉल शुरू हो चुका है Dandruff का, या फिर आपके बाल एकदम ड्राई डैमेज रफ हो चुके हैं। What's up bro, welcome welcome back to BeYourBest. मैं हूं San Kalra एंड आज का वीडियो होने वाला है winter hair care tips. आपके बालों को विंटर्स में जो भी प्रॉब्लम्स होती है उन सबके सॉल्यूशंस दूंगा इस वीडियो में, तो सारे पॉइंट बहुत ध्यान से सुनना एंड वीडियो एंड तक देखना क्योंकि वीडियो में गिव अवे भी छुपा हुआ है। And BeYourBest in looks and personality अभी सब्सक्राइब करो for new videos every single week. या विंटर्स में आपके बालों की सबसे बेसिक प्रॉब्लम है Dandruff और इसके सोल्यूशन भी बहुत बेसिक है। यार बेसिकली आपके बालों में Dandruff तब होता है जब आपका स्कैल्प बहुत ज्यादा ड्राई हो जाता है क्योंकि उसमें से सारा ऑयल निकल जाता है। तो अगर बेसिक वाला Dandruff है तो आप यूज करो एक Dandruff टॉनिक। एक Dandruff टॉनिक को आपको बस बालों में लगा के छोड़ देना होता है, उसके बाद आपको इनको धोने की जरूरत नहीं है वैसे। और हफ्ते में इसको तीन बार लगाओगे तो आपका Dandruff कंट्रोल्ड रहेगा। और ये टॉनिक यूज करने के साथ साथ मैं मेक श्योर करता हूँ कि मेरा शैम्पू भी हार्श वाला नहीं है, तो वो पुराने क्लिनिक प्लस वाले शैम्पूज मत यूज किया करो, कोई जेंटल शैम्पू यूज करो। इसका एक बहुत बड़ा हैक है कि आप बेबी शैम्पूज यूज करो क्योंकि वो बहुत जेंटल होते हैं। लेकिन अगर आपकी Dandruff बेसिक नहीं है और आपको रेडनेस हो रही है और बहुत ज्यादा Dandruff हो रही है तो आप डेफिनेटली एक डॉक्टर के पास जाओ क्योंकि उसकी कोई और अंडरलाइंग कॉज हो सकती है। विंटर्स में एक और बहुत बड़ी प्रॉब्लम है रफ हेयर। यार विंटर्स में इतनी ठंडी हवा चलती है कि आपके बाल बहुत ड्राई और फ्रिजी हो जाते हैं और आपको स्प्लिट एंड्स भी हो जाते हैं, मतलब बाल का एंड वाला पार्ट एकदम फट सा जाता है। और विंटर्स में ना स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी बहुत प्रोड्यूस होती है बालों में, तो वो फ्रिक्शन के साथ साथ वो एक दूसरे से चिपकते भी है, फिर जब आप कोम करते हो तो टूटते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट रफ हेयर को मैनेज करने के लिए है कि आप जब नहाते हो तो प्लीज हॉट वाटर से मत नहाया करो, थोड़ा सा गुनगुना भी नहीं होना चाहिए, नॉर्मल टेम्परेचर हो या फिर ठंडा हो। अब मुझे पता है गर्म पानी से नहाने में बहुत मजे आते हैं, लेकिन अगर आपको एक्चुअल में अपने बालों का ख्याल रखना है और अपनी बॉडी का ख्याल रखना है तो मैं तो रेकमेंड करूंगा कोल्ड शावर्स लो, आपको बहुत सारे और बेनिफिट्स भी मिलते हैं। और हाँ, हॉट वाटर आपके बालों से सारे ऑयल्स तो खींच ही लेता है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कोल्ड वाटर से नहाओ, लेकिन साथ में अगर आप ज्यादा लंबा भी नहाते हो ना तो भी आपके बालों के सारे नेचुरल ऑयल्स वॉश ऑफ हो जाते हैं। तो इसलिए पांच मिनट सात मिनट से ऊपर नहीं नहाना चाहिए।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
और विंटर्स में रफ हेयर को सॉल्व करने का एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, कुछ अच्छे सीरम्स यूज करो। सीरम्स को आप अपने बालों में लगा के रख सकते हो, उससे आपके बाल फ्रिजी नहीं होंगे और मेंटेन रहेंगे। या फिर सीरम्स को अपने बाल धो के सुखाने के बाद लगाने से अच्छा एक और चीज है कि आप कंडीशनर लगा सकते हो अपने बालों में राइट आफ्टर शैम्पूइंग और फिर उसको वॉश ऑफ कर सकते हो। नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपको कुछ सप्लीमेंट्स लेने पड़ेंगे अपने बालों की हेल्थ मेंटेन करके रखने के लिए। अब देखो, पानी पीना और विटामिन मिनरल रिच डाइट लेना बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी ओवरऑल हेल्थ के लिए भी, लेकिन बालों के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है विटामिन एच, जिसको हम बायोटिन भी कहते हैं। ये बहुत जरूरी न्यूट्रिएंट है आपके हेयर ग्रोथ और उसकी स्ट्रेंथ के लिए। अब देखो, वैसे तो ये बॉडी के अंदर बनता है, बट अभी लोगों का लाइफस्टाइल ऐसा हो गया है कि सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स पूरे नहीं हो पाते हमारी डाइट में। अगर आप बहुत अंडे, बहुत आलमंड्स वगैरह खाते हो तो you are good to go, लेकिन जनरली ये सबकी डेली डाइट में होते ही नहीं है बिल्कुल। अब यही आता है सप्लीमेंट्स का रोल, क्योंकि एक ही डोसेज से आपके पूरे दिन का बायोटिन का रिक्वायरमेंट पूरा हो जाएगा। और जो बायोटिन मैं आजकल कंज्यूम कर रहा हूँ वो है HK Vitals का बायोटिन, जिसमें ten thousand M C G of biotin per tablet है, तो एकदम इनफ है आपका मिसिंग रिक्वायरमेंट पूरा करने के लिए। बायोटिन या फिर जिसको विटामिन बी सेवन भी कह सकते हो, वो आपके बालों का केराटिन प्रोडक्शन बूस्ट करता है, ये आपके Hairfall को भी कंट्रोल करेगा और साथ में न्यू हेयर ग्रोथ भी प्रमोट करता है। लेकिन एक दो महीने इसको कंसिस्टेंटली लेना पड़ेगा आपको इंप्रूवमेंट देखने के लिए अपने बालों की हेल्थ में। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप अभी जाके ऑर्डर कर सकते हो और मेरा कोड यूज करो एडिशनल डिस्काउंट के लिए। नेक्स्ट winter hair प्रॉब्लम पे आते हैं, अगर आपको सर्दियों में बालों में इचिंग होती है तो ये एलर्जी की वजह से हो सकती है। तो अगर एलर्जी की वजह से है तो पक्का एक डॉक्टर को कंसल्ट करो, लेकिन अगर आपको इन जनरल इचिंग हो रही है तो वो Dandruff की वजह से या फिर ड्राइनेस की वजह से होगी, जो कि विंटर्स में हो ही जाती है। इसका one of the biggest reason है कि कुछ लोग विंटर्स में वो बीनी या फिर मंकी कैप वगैरह बहुत टाइम तक पहन के रखते हैं, तो अंदर के बालों में बहुत ज्यादा फ्रिक्शन प्रोड्यूस होता है और स्वेटिंग भी थोड़ी थोड़ी हो जाती है, उसकी वजह से वो सारा स्वेट जम जाता है आपके स्कैल्प पे और फिर आपको इचिंग होती है। तो इसलिए प्लीज लंबे पीरियड तक विंटर्स में बीनी कैप वगैरह पहन के मत रखना। इसका एक और रीजन है कि आप अभी भी वही अपने हार्श वाले शैम्पूज यूज कर रहे हो। विंटर्स में तो हार्श शैम्पूज बिल्कुल भी यूज नहीं करने चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी इतनी ड्राई एयर है कि आपका सारा न्यूट्रिएंट स्ट्रिप ऑफ हो जाता है। तो इसलिए प्लीज थोड़े जेंटल शैम्पूज यूज करना। वैसे आप कौन सा शैम्पू यूज करते हो मेरे को नीचे कमेंट्स में बताओ, मैं जानना चाहता हूँ कि मेरी ऑडियंस क्या यूज करती है एग्जैक्टली, और उस हिसाब से आगे के वीडियोस भी मैं अच्छे बना पाऊंगा। और यही आपका गिव अवे क्वेश्चन। अब आ जाते हैं इस वीडियो के गिव अवे पे। इस वीडियो पे भी टेन थाउजेंड लाइक्स कंप्लीट होते ही मैं गिव अवे करूंगा एक टू थाउजेंड रुपीज का ऑनलाइन शॉपिंग वाउचर किसी एक लकी सब्सक्राइबर को। सारी डिटेल स्क्रीन पे है। Look your best, BeYourBest and be best.